जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Siddhartha sir यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा 2023 के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो अभी लेटेस्ट एग्जाम हुए हैं उन्हीं के सारे प्रश्न मैं लेकर आ रहा हूं। तो आप लोगों को वीडियो अंत तक देखना है, उसके बाद आप लोगों को ये बताना है कि आपके कितने सही हुए हैं। अपनी तैयारी चेक करिए। मोस्ट महत्वपूर्ण 25 प्रश्न है। तो मैं सभी से चाहूँगा जो न्यू है वो यहाँ से सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए। डेली आठ बजे मैं इस वीडियो को अपलोड करता हूँ, तो डेली देखा करो। चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है, इनसेट इनसेट वन बी उपग्रह को किस वर्ष में सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया? ये आपको बताना है कि जो इनसेट बी है किस वर्ष जो उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ चौरासी। इस प्रश्न को पूछे जाने के अब देखो मैं आपको बताऊं, इस इस साल चंद्र चंद्रयान थ्री पूछा गया है, उससे संबंधित सारे प्रश्न आप लोग जान लेना, क्योंकि बहुत ज़्यादा संभावना है पूछे जाने की। एक बात मेरी याद रखियो अगर आप करंट से कुछ याद करना चाहते हैं तो। देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरासी में। चंद्रयान थ्री का याद रखियो, चंद्रयान टू भी देख लेना एक बार, क्योंकि इनसे पूछे जाना है, ये बात सत्य है। बात क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न है, कुली एक प्रसिद्ध भारतीय लेखक की रचना है, वे कौन है? मुल्क राज आनंद, राजा राव, आर के नारायण साहब, अनीता देसाई। तो देखिए ये प्रश्न पूछा गया इस साल आपके पटवारी भर्ती में, तो याद रखिए जो कुली एक प्रसिद्ध भारतीय लेखक है आ, की रच जो उसके लेखक का जो नाम पूछा गया मुल्क राज आनंद साहब था, ये आपसे पूछा गया था, आपको लगाना था। चलिए अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस शहर में मशहूर गायक कुमार गंधर्व संबंधित हैं? मतलब किस शहर से ये संबंधित हैं? उज्जैन, सागर, देवास, धार। तो कुमार गंधर्व बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध गायक थे, याद रखियो, आंसर हो जाएगा देवास से। अगला प्रश्न है आपका, बड़वानी में डैश की सबसे बड़ी प्रतिमा है, भगवान आदिनाथ की, भगवान शिव की, भगवान हनुमान की, भगवान महावीर की। तो याद रखियो आदिनाथ साहब की है, ये जैन धर्म से संबंधित हैं और महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे। चले अगला प्रश्न नंबर है आपका पांचवा, निम्नलिखित में से किस फिल्म को सत्यजीत राय ने बच्चों के लिए बनाया, ये बताना है। आ, पाथेर पंचाली, सोनार किला, अपराजितो या असनी संकेत। जो सत्यजीत राय साहब हैं, इन्होंने एक फिल्म बनाई थी जो बच्चों के लिए विशेष थी, ये आपको बताना है। तो याद रखियो सोनार किला, कौन सी हो जाएगी? सोनार किला।
ये भी पूछेगा इस साल पटवारी के आपके सारे ओल्ड प्रश्न हैं, इस साल जो 2023 में पूछे गए हैं तो वही प्रश्न मैंने आज की इस क्लास में लिए हैं। अगला है कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? दिल्ली, भोपाल, लखनऊ, कोलकाता। तो ये आपको बताना है कि ये कहाँ है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय। तो याद रखिए ये तुम्हारा कहाँ है, भोपाल में है, ना कि आपको दिल्ली लगाना। बात क्लियर है। चलिए ऐसे प्रश्न थोड़ा कंफ्यूज कर देते हैं और आपको लास्ट में बताना है कितने आपके सही हुए। बघेलखंड मध्य प्रदेश के किस भाग में स्थित है ये बताना, उत्तर पूर्वी, दक्षिण, उत्तरी या पश्चिमी। तो ये आपका जो मध्य प्रदेश है इस तरीके से कह सकते हैं। बात क्लियर है। उत्तर की साइड आपका भिंड मुरैना हो गया, ये तरफ तुम्हारा हो गया, इधर पूर्वी तरफ अलीराजपुर हो गया। ये चीज़ें आपको मैप जरूर पता होना चाहिए, तभी आप इस तरीके के प्रश्न को लगा। तो जो बघेलखंड है आपका ये किस एरिया में पड़ जाएगा तुम्हारा, उत्तर पूर्वी साइड। बात क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न जो पूछा गया है, देखो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं व्यापम जो आपको नहीं पता होगा। देखिए ओडीआई मैच में हैट्रिक लेने वाले प्रथम भारतीय क्रिकेटर कौन है? कपिल देव, अनिल कुंबले, कुलदीप यादव, चेतन शर्मा। हैट्रिक लेने वाले प्रथम, तो याद रखिए कौन हो जाएंगे, चेतन शर्मा। चलिए अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश से होकर गुजरने वाली महत्वपूर्ण अक्षांश रेखा कौन सी? कर्क, मकर, भूमध्य, आर्कटिक वृत्त। तो याद रखिए जो मध्य प्रदेश से जो गुजरती है कर्क रेखा गुजरती है, कौन सी गुजरती है? कर्क रेखा। बात क्लियर है। ये आठ राज्यों से लगभग गुजरती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। आ, पांडव जल प्रताप कौन से राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? पेंच, गोंगुआ जीवाश्म, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, ये आपको बताना है। तो देखिए याद रखिए ये कौन से में, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है। पन्ना किसके लिए है? हमारे मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध हीरा के लिए। ये चीज़ें भी आपको पता होना जरूरी। अगला प्रश्न है आपका, शिवपुरी का सूर्य मंदिर डैश में स्थित है, सेसई, सुरसाया, सादरी, राघोगढ़। तो जो शिवपुरी का जो सूर्य मंदिर है वो आपको याद रखिए सेसाई। तो देखो ऐसे प्रश्न है बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं जो कि यूट्यूबर आपको पढ़ाते नहीं है, तो मैं वही प्रश्न लेकर आया हूँ। आप देख लीजिए कि इस लेवल तक के पूछे जा सकते हैं। मध्य प्रदेश के किस जिले में सनौदा किला है? सागर, टीकमगढ़, खंडवा, छिंदवाड़ा। तो सनौदा से सागर, याद रखियो सनौदा से सागर।
अगला प्रश्न हो जाएगा, बड़वानी जिले में स्थित मुख्य किले का नाम क्या है? सेंधवा का किला, मांडू का किला, धार का किला, बावड़गढ़ का किला। तो याद रखियो सेंधवा का किला कहाँ है? बड़वानी में है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ है? भोपाल, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर। देखो ऐसे प्रश्न का आप लॉजिक लगा सकते हैं क्योंकि उज्जैन कालिदास से संबंधित है इसलिए। और एक प्रश्न और पूछा जाता है कि जो भगवान कृष्ण है उनके गुरु का आश्रम कहाँ था? संदीपनी का, वो भी कहाँ था? उज्जैन था। अगला जो प्रश्न है कि बटेश्वर मंदिर का समूह कहाँ स्थित है? उज्जैन, मुरैना, खजुराहो, रतलाम। तो देखो बटेश्वर जो मंदिर है मुरैना के पास में, अगर मैं बात करूं ऐसे आपकी चंबल नदी गई है, ये तुम्हारा इस साइड तुम्हारा मुरैना हो गया, इस साइड यूपी आगरा हो गया, तो ये इस इन्हीं के पास में आगरा में पड़ता है तुम्हारा, ठीक है। अगर तहसील की बात करें बाह्य तहसील के पास में। चले अगला प्रश्न है, भारत में दिया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, राजपथ। तो पहला नंबर पर देखो मैं आपको बता दूं भारत रत्न, दूसरे पर पद्म विभूषण, विभूषण और तीसरे पर हो जाता है ये। चलिए फिर आता है चौथे पर पद्मश्री। अगला प्रश्न है, कुंडल कुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तमिलनाडु, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड। देखो ये कुलम कुलम लग जाए तो समझ लेना तमिलनाडु में ज़्यादातर होने के चांस होते हैं, दूसरा आपको परेशान करेगा केरल करेगा। बात क्लियर है। अगला है कि निम्नलिखित में से किस जिले में पचमठा मंदिर स्थित है? जबलपुर, बुरहानपुर, बड़वानी, शहडोल। अब देखो ऐसा अब इतना डीपली आप पूछेंगे पढ़ेंगे ये कब पता चलेगा? जब आप वर्ल्ड प्रश्न लगाएंगे। तो पचमठा मंदिर जो स्थित है वो जबलपुर में है। कहाँ है? जबलपुर में। अगला प्रश्न है कि विश्व जल दिवस प्रति वर्ष कब मनाया जाता है? 22 मार्च, 1 मार्च, 10 मार्च, 4 मार्च। तो याद रखियो 22 मार्च को तुम्हारा विश्व जल दिवस मनाया जाता है और 22 अप्रैल को जो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। ये दोनों प्रश्न कंफ्यूज करते हैं, पृथ्वी दिवस। चले आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 20वां, किसके सम्मान में 14 नवंबर बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है? महात्मा गांधी, चार्ली चैपलिन, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस। तो जो 14 नवंबर को जो बाल दिवस जो मनाया जाता है वो आपके पंडित नेहरू जी के सम्मान में मनाया जाता है। बात क्लियर है। अगला प्रश्न है कि भिंड जिले में पृथ्वीराज चौहान के द्वारा निर्मित मंदिर का नाम क्या है? बनखंडेश्वर मंदिर, माता रेणुका मंदिर, नारद देव मंदिर, नीलकंठेश्वर। तो याद रखियो बनखंडेश्वर मंदिर।
अगला प्रश्न है कि कृषि अवशेषों से सीएनजी बनाने वाला भारत का पहला जैव सीएनजी प्लांट कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश, झारखंड, महाराष्ट्र, तेलंगाना। क्या कह रहा है कि कृषि जो अवशेषों से सीएनजी जो गाड़ियों में भरी जाती है, सीएनजी बनाने वाला भारत का पहला जैव सीएनजी प्लांट कहाँ स्थित है, ये आपको बताना है। तो याद रखिए कहाँ हो जाएगा आपका झारखंड, महाराष्ट्र हो जाएगा आपका आंसर करेक्ट। कहाँ हो जाएगा? महाराष्ट्र, याद रखियो सी आंसर। अगला है कि राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? गोवा, विशाखापट्टनम, मुंबई, कोलकाता। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान ये आपको बताना है, तो ये कहाँ हो जाएगा? गोवा में। अगला प्रश्न है कि जो रामधारी सिंह दिनकर को निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित कुरुक्षेत्र, उर्वशी, परशुराम की प्रतीक्षा, हुंकार। तो याद रखिए इन्हें जो उर्वशी के लिए दिया गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार। अगला प्रश्न है आपका ट्वेंटी फाइव, अमृतसर के संस्थापक कौन थे? महाराज रणजीत सिंह, गुरु रामदास, गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर। ये दसवें थे, तो याद रखियो आंसर हो जाएगा गुरु रामदास साहब थे। बात क्लियर है? चलिए तो thank you दोस्तों, ये थे डेली की तरह आपके 25 प्रश्न। आपको कमेंट में बताना है कि 25 में से आपके कितने सही हुए, क्योंकि एग्जाम पास में आ रही है। आप मुझे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। Thank you.